नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, हर पार्टी में ऐसे विधायक और सांसद मिल जाते हैं जिनकी भाषा हमें ये सोचने पर मजबूर कर देती है कि जनता क्या सोचकर ऐसे लोगों को विधायक या सांसद बना देती है। बिहार के जेडीयू विधायक gopal mandal भी ऐसे ही विधायक दिखाई देते हैं जिन्होंने आज Media को गंदी गंदी गालियां दी। और ये गालियां क्यों दी और क्यों इतने बौखला गए gopal mandal, पूरा विश्लेषण करते हैं। ये gopal mandal हैं और Media से बात करते हुए आज इन्होंने ऐसा आपा खोया कि लोकतंत्र शर्मिंदा हो गया। gopal mandal एक अस्पताल में गए थे, उनके हाथ में पिस्टल थी जिसे हमने ब्लर किया हुआ है क्योंकि यूट्यूब गाइडलाइंस की वजह से हथियार हम वीडियो में नहीं दिखा सकते। gopal mandal जब पिस्टल लेकर अस्पताल पहुंचे तो इसी को लेकर पत्रकारों ने उनसे सवाल किया और सवाल सुनने के बाद उन्होंने सफाई की कि पिस्टल उन्होंने हाथ में इसलिए ली क्योंकि उन्होंने बेल्ट नहीं लगाई थी। तो बेल्ट नहीं लगाई थी तो जेब में पिस्टल डाली, सीढ़ियों पे कदम रखा तो जेब से गिर गया, उसके बाद हाथ में ले लिया था। ये उन्होंने सफाई दी। पत्रकारों ने फिर भी सवाल किया तो इनको गुस्सा आ गया, लेकिन गुस्सा नहीं आना चाहिए था। चलो थोड़ा बहुत गुस्सा कर लेते तो भी चल जाता, लेकिन किस तरह की भाषा का इस्तेमाल किया जरा देखिए।
है कि हाथ में पिस्टल लेकर लहराइएगा?
हम हाँ हाँ लहराएंगे। अच्छा। लहराएंगे, लहराएंगे, लहराएंगे। तुम तुम लोग हमारा बाप हो, बापो हो, मना करोगे?
तो gopal mandal कहते हैं कि तुम हमारा बाप हो, तुम पापा हो क्या जो मना करोगे, हम तो लहराएंगे पिस्टल। उसके बाद गाली देते हैं पत्रकार, फिर आगे सवाल करते हैं कि आपने गालियां कैसे दी, और देखिए फिर एक बार गाली देते हैं।
धक्का मारिएगा?
तो पत्रकारों ने सवाल किया कि क्या यही जेडीयू की संस्कृति है, तो एक बार फिर गाली दी। उसके बाद आगे के वीडियो में भी जब पत्रकार सवाल करते हैं कि नीतीश कुमार ने यही सिखाया है, तो एक बार फिर गाली देते हैं रिपोर्टर को। तो एक विधायक की ऐसी भाषा वाकई शर्मसार करने वाली है। माना कि जब बीजेपी के विधायक गाली देते हैं या बदतमीजी करते हैं तो रिपोर्टर इस तरह के सवाल नहीं करते कि मोदी जी ने यही सिखाया है क्या, सिर्फ इतना अंतर है, लेकिन भाषा में जाहिलपने में कोई अंतर नहीं है। अगर जेडीयू विधायक gopal mandal की बात करें तो एक बार ट्रेन में एक अच्छे बनियान में घूमने लगे थे, यात्रियों के साथ बहस हो गई थी। तो बार बार इनके ऐसे कारनामे देखने को मिलते हैं जो बेहद बचकाना दिखाई देते हैं। एक विधायक का ऐसा व्यवहार कतई भी बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। और यह भी हकीकत है कि विचारधारा के अनुसार लोग ऐसे विधायकों को भी सपोर्ट करते हैं, दबंग विधायक को प-, पसंद करते हैं। कई लोग ऐसे विधायक को भी पसंद करते हैं जो, अ, अधिकारियों को गाली दे, कहेंगे यार क्या दबंग विधायक, अधिकारी को हड़का दिया। हड़काना, समझाना और अपना दायित्व निभाना अलग बात है, गाली देना एक अलग बात है। चाहे कोई अधिकारी को गाली दे, Media को गाली दे या फिर पब्लिक को गाली दे, विधायक, सांसद, जनप्रतिनिधि की गाली कतई भी बर्दाश्त नहीं की जा सकती। कम से कम एक विधायक में बात करने का लिहाज होना चाहिए। आप एक विधायक के इस तरह Media को गालियां देने पर क्या सोचते हैं, comment बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। नमस्कार।